एक सपने के तूट कर चकना चूड हो जाने के बाद दूसरा सपना देखने के होसले को ही जिंदगी कहते हैं जिंदगी में ये हुनर भी आजमाना चाहिए है अपनों से हो जंग तो हार जाना चाहिए गजब की एकता देख ली मैंने इस जमाने में, जिंदों को गिराने में और मुर्दों को उठाने में हिसाब किताब सिर्फ उपर वाले ने ही सही लगाया, सब को खाली हाथ भेजा और खाली हाथ बुलाया जिंदिगी में दो मित्र ऐसे जरूर होने चाहिए, एक क्रिष्ण जैसा जो नौ लड़े फिर भी जीत पक्की कर दे, दूसरा कर्ण जैसा जो हार सामने हो फिर भी साथ न छोड़े सिक्षा तेरी अच्छी है तो सफलता तेरी दासी है, नियत तेरी अच्छी है तो घर में मतुरा कासी है बुड़े वक्त में कंधे पर रखा हुआ हाथ काम्याबी पर मिलने वाली तालियों से कहीं ज्यादा कीमती होता है दुनिया में दो ही चीजे ऐसी है जिसे देने में किसी का कुछ नहीं जाता एक मुस्कुराहत और दूसरी दुआ मीठे बोल बोलिये क्योंकि अलफाजों में जान होती है इनहीं से आरती, अरदास और अजान होती है ये दिल के समंदर के वोम होती है जिन से इनसान की पहचान होती है कितना मुश्किल होता है मड़े हुए मन को जिन्दगी भर जिन्दा जिस्म में डोना आपका ब्यवहार खुद के प्रतिक कैसा है या सुनिश्चित करता है कि दूसरों का ब्यवहार आपके प्रतिक कैसा होगा जिन्दगी छोटी नहीं होती लोग जीना ही देर से सुरू करते हैं जब तक रास्ते समझाते हैं लोटने का वक्त हो जाता है मन की बात कह देने से फैसले हो जाते हैं और मन में रख लेने से फासले हो जाते हैं जब छोटे थे हर बात भूल जाया करते थे दुनिया कहती थी याद रखना सीखो जब बड़े हुए तो हर बात याद रहती है पर दुनिया कहती है कि भूलना सीखो इनसान बहुत खुदगर्ज है, पसंद करे तो बुड़ाई नहीं देखता, नफरत करे तो अच्छाई नहीं देखता इनसान हस्ता तो सब के सामने है, लेकिन रोता सिर्क उसी के सामने है, जिस पर उसे खुद से ज्यादा भरोसा हो जिन्दगी आसान नहीं होती इसे आसान बनाना पड़ता है कुछ अंदाज से और कुछ नजर अंदाज से सच्चाई और अच्छाई की तलास में चाहे पूरी दुनिया घूम लो अगर वो हमारे अन्दर नहीं है तो कहीं भी नहीं है जिन्दगी में चुनोतिया हर किसी के हिस्से नहीं आती क्योंकि किस्मत भी किस्मत वालों को ही आजमाती है आये थे कुछ लोग मेरा दुख बाटने पर जैसे ही मैं थोड़ा खुश हुआ वो नाराज होकर चल दिये सच कहूं तो कई बार हम इतने बेवकूप हो जाते हैं कि जो सक्स हमारी कदर नहीं करता हम उसी के पीछे पड़े रहते हैं कुछ लोगों में इतनी काविलियत होती है कि आप कितनी भी अच्छी बात कहो वो उसमें बुड़ाई खोज ही लेते हैं मिठास रिस्तों में छुपी होनी चाहिए बातों में तो चासनी कोई भी घोल लेता है जहां अपनों के सामने ही अपनी सच्चाई साबित करनी पड़े वहां हम बुड़े ही ठीक हैं अगर कोई आपको बुड़ा कहे तो दिल पे मत लेना क्योंकि इस दुनिया में कोई नहीं है जिसे सब अच्छा कहे जिस इंसान को हम बेहद प्यार करते हैं जिंदगी में वही इंसान हमारा सब से ज़्यादा उठाता है अगर गौर से सोचोगे तो तुमें ये एहसास होगा कि गश्ट देने वाला हमेशा कोई अपना ही खास होता है पुराने जमाने में लोग एक दूसरे की हिम्मत बढ़ाते थे और आज कल ब्लड प्रेसर बढ़ाते हैं आपके पास कितने सारे हैं उससे कोई फर्क नहीं परता आपके काम कितने आएंगे ये महत्वपूर्ण है ये तीन चीजे काफी है जिन्दगी का सुकून छीनने के लिए जूठा प्यार, मतलवी यार और पंचायती रिस्तेदार कुछ लोगों को छोरना बहुत जरूरी हो जाता है अगर हम उन्हें ना छोड़े तो वो हमें कहीं का नहीं छोड़ते किसी का साथ अगर जिन्दगी भर चाहते हो तो उसे कभी मत बताना कि तुम उसे कितना चाहते हो कोई इनसान आपको धोखा दे या उसकी गलती है पर वही इंसान फिर से धोखा दे तो ये आपकी गलती है अपने होसले को ये मत बताओ कि तुम्हारी पड़ेसानी कितनी बड़ी है अपने पड़ेसानी को यह बताओ कि तुम्हारा होसला कितना बड़ा है जुनून जैसी कोई आग नहीं, नफरत जैसा कोई दरिंदा नहीं, मुर्खता जैसी कोई जाल नहीं और लालत जैसी कोई धार नहीं चलो चोडी से रखाते हैं खुसहाली उनके सिरहने में जिने अर्षा भीता है खुल कर मुस्कुराने में दिल हजार बार चीखे, उसे चिलाने दीजिए, जो आपका नहीं हो सकता, उसे आराम से जाने दीजिए दूसरों की अपेक्षा आपको देर से सफलता मिल रही है, तो उदास मत हो ये, क्योंकि छोटे घर जल्दी बनते हैं, लेकिन महल बनने में समय लगता है झाल